आइए आपको Noun का एक बहुत ही शानदार और कंफ्यूजिंग रूल पढ़ाते हैं। कंफ्यूजिंग इसीलिए क्योंकि बच्चे कर नहीं पाते, और शानदार तो ये है ही क्योंकि इससे क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं। ज़रा ध्यान से देखिएगा, इसका कॉन्सेप्ट यहीं पर है, तेज़ी से समझ लेते हैं ताकि, अ, और चीज़ें सरल हो जाएंगी। देखिए, थर्ड और थर्ड्स, फोर्थ और फोर्थ, तिहाई चौथाई हिंदी में बोलते हैं ना, वो लिखा है। तो पहली बात थर्ड सही है, थर्ड सही है, उसको देखिए। अगर वन आ रहा है तो थर्ड सही है, टू आ रहा है तो थर्ड सही है। पहली बात तो ये कि फोर्थ अगर थ्री के साथ है तो फोर्थ में एस लगेगा, और अगर मान लीजिए यहाँ पर वन है तो फोर्थ में एस नहीं लगेगा। वन फिफ्थ, फोर के साथ फिफ्थ में एस लगेगा। नाइन टेंथ, नौ बटा दस हिस्सा, ऐसे चार बटे पाँच हिस्सा, ये मीनिंग है इसका, राइट। और ये थ्री अपॉन फोर इस तरीके से। तो पहली बात थर्ड थर्ड्स ये सब ठीक है, इसके हिसाब से आप करेंगे। अब हाफ, इनफ और मोस्ट, ये कुछ वर्ड्स हैं। अब ध्यान से समझिएगा। अब यहां पर ऑफ लगाओ, ऑफ लगाओ और ऑफ लगाओ। अब अगर इसके बाद प्लूरल काउंटेबल Noun है या सिंगुलर काउंटेबल Noun है या सिंगुलर अनकाउंटेबल Noun है, बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा कि अगर ऐसा है कि प्लूरल काउंटेबल Noun है तो आगे की वर्ब जो है वो प्लूरल हो जाएगी। बस फाइव मिनट का ये रूल है, ठीक है। हाँ, तो अगर ये प्लूरल Noun आता है तो आगे की वर्ब प्लूरल, अगर सिंगुलर काउंटेबल Noun आता है तो आगे की वर्ब सिंगुलर, और अनकाउंटेबल Noun के साथ तो वैसे ही सिंगुलर वर्ब आनी है। तो दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात कि थर्ड और थर्ड्स दोनों सही है, फोर्थ और फोर्थ दोनों सही है, ये वन टू थ्री पे डिपेंड करता है। दूसरी बात, आगे वर्ब कब सिंगुलर होगी कब प्लूरल होगी, ये इस प्लूरल Noun पे डिपेंड करता है, ठीक। अगर हाँ, अगर, अ, प्लूरल काउंटेबल Noun है तो plural verb, singular countable noun है तो सिंगुलर वर्ब, अनकाउंटेबल Noun है तो फिर से सिंगुलर वर्ब। अब मैं आपको हल्का सा एक इशारा करता हूं खतरे की तरफ, जैसे फोर्थ फोर फिफ्थ लिख दिया या थ्री फोर्थ्स लिख दिया, फोर्थ तो प्लूरल है, फिफ्थ तो प्लूरल है, पर आगे का Noun काउंटेबल है, सिंगुलर, सिंगुलर है, तो फिफ्थ या फोर्थ के हिसाब से प्लूरल वर्ब नहीं आ जाएगी। आगे बात समझ में आइए एग्जाम्पल देखते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, one fourth of these buildings, buildings plural है ना, तो हैव लगाओ।
Clear? One fourth of this building, building singular है ना, हैज लगाओ। ये देखिए बिल्डिंग्स प्लूरल काउंटेबल Noun है, तो प्लूरल काउंटेबल Noun के साथ कैसी वर्ब आएगी? प्लूरल वर्ब। ये पढ़िए ना, प्लूरल काउंटेबल Noun के साथ प्लूरल वर्ब आएगी। और ये देखिए सिंगुलर काउंटेबल Noun है, है? ये देखिए singular countable noun, singular verb आनी है, एस सी एन, तो हैज लगेगा। हिंदी, इन बिल्डिंग्स का एक चौथाई जो है डिमोलिश कर दिया गया है। मान लो दस बिल्डिंगें हैं, दस में से जो है दो से तीन बिल्डिंग्स को तोड़ा जा चुका है और इस बिल्डिंग का एक चौथाई हिस्सा डिमोलिश किया जा चुका है। एक ही बिल्डिंग है, उसका एक चौथाई हिस्सा। अब ध्यान से देखिए, बहुत ध्यान से, ये देखिए एक ही पिलर है, पिलर है, इस पिलर का तीन बटा चार हिस्सा कोरोडेड हो गया, जंग खा चुका है, खराब हो चुका है, कोरोडेड हो गया। अब ध्यान से सुनिएगा, पिलर को वर्ब देनी है आपको, एक ही पिलर है उसका तीन बटा चार हिस्सा, तो हैज लगेगा। स्टूडेंट्स कहां कंफ्यूज होंगे कि थ्री फोर्थ तो प्लूरल है, फोर्थ में एस लगा ना, तो उसको वर्ब देंगे नहीं, वर्ब हमेशा इस स्ट्रक्चर में इधर के Noun को ही देना है, पहली बात। लेकिन इसको प्लूरल लिखने का जैसे मौका पड़ेगा आप लिखोगे जरूर, ठीक। ये ना सोचो कि ये सिंगुलर है तो इसमें एस नहीं लगेगा, ये लगेगा, ठीक। अब देखिए टू थर्ड्स, टू की वजह से थर्ड में एस लगा, स्टूडेंट्स प्लूरल है तो हैवेंट लगाओ, ठीक। फिर टू थर्ड्स, थर्ड्स ही होगा क्योंकि टू प्लूरल है, पॉपुलेशन सिंगुलर है इज लगा लो, अनकाउंटेबल भी है, पॉपुलेशन गिना नहीं जा सकता। अनकाउंटेबल Noun के बावजूद भी चूंकि यहां टू था तो थर्ड में एस लगा। टोटल वर्क अनकाउंटेबल है तब भी थ्री की वजह से फोर्थ में एस जरूर लगेगा, हाँ, लेकिन जो वर्ब है वो इसको मिलनी है तो इज लगेगा। One third of the class, one है ना तो थर्ड में एस नहीं लगा, क्लास एक वचन है इसलिए इज लगाइए, एक ही तो क्लास है। और one third of the students, students है ना तो आर लगाइए। ये वर्ड तो स्टूडेंट्स की, इसमें लिखा क्लास का एक बटा तीन हिस्सा जो है छात्रों का वो शोर मचा रहे हैं, क्लास के एक बटा तीन छात्र जो हैं शोर मचा रहे हैं, तो स्टूडेंट्स के हिसाब से प्लूरल वर्ब लगाइए। मुझे उम्मीद है आप जरूर समझ रहे होंगे, मैं कोशिश कर रहा हूँ चीज़ों को सिंपल रखूं। ये देखिए हाफ का लॉजिक भी वही है, पीछे था ना, ये देखिए हाफ इनफ और मोस्ट में भी यही सारा लॉजिक है। अब जैसे हाफ ऑफ द वोटर्स और half of his salary, half के साथ ये तो नहीं है कि हाफ में एस लग जाएगा, लेकिन हाफ में जब वोटर्स आया तो वोटर्स प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब लगाइए, सी में एस ना लगाइए। प्रेजेंट इंडेफिनिट में प्लूरल वर्ब वो होती जिसमें एस ई एस नहीं लगता। सैलरी एक वचन है इसलिए गोज में एस लगाइए, गोज करिए, सिंगुलर वर्ब करिए। इसमें लिखा है कि, अ, आधे वोटर्स जो हैं इस मूड में हैं कि रूलिंग पार्टी को सत्ता से खदेड़ देंगे, और इसका मीनिंग है कि उसकी आधी तनख्वाह जो है वो नशे में चली जाती है। हाफ ऑफ दिस बुक, इस किताब का आधा हिस्सा फटा हुआ है, समझ रहे हैं ना, बुक के हिसाब से। और इस बुक के आधे पेजेस फटे हुए तो पेजेस के हिसाब से भाई आर लगाओ। Most of your knowledge, knowledge है ना, तो नॉलेज के हिसाब से इज लगाओ। बुकिश है, बुकिंग्स नहीं सर, बुकिश है, S H. Most of my friends, friends की वजह से आर लगाओ, अब्रॉड में सेटल्ड है। इनफ ऑफ हिज स्पीच, उसकी स्पीच का अधिकांश हिस्सा या बड़ा हिस्सा, काफी हिस्सा। सर स्पीच एक ही है सर, स्पीचेस नहीं लिखा है तो वॉज लगाइए। और सॉन्ग्स, एक सिंगर ने मान लो 100-200 गाने गाए तो उसके अधिकांश गाने जो हैं चार्ट बस्टर्स रहे हैं, तो सॉन्ग्स प्लूरल है, इसीलिए क्या लगाइए, वर लगाइए। अब खास बात फिर से सुन लीजिए सर आप, ये चीज़ कि जैसे ही आप वन की जगह टू करोगे तो फोर्थ में एस लगेगा, थर्ड में एस लगेगा, ठीक। और बाकी जो वर्ब होगी वो उस Noun को मिलेगी जो आगे होगा, प्लूरल होगा तो प्लूरल, सिंगुलर होगा तो सिंगुलर। एक और बड़ा ही खास रूल है, इसमें ही इसको भी पढ़ा देते हैं, परसेंट का। पहली बात, परसेंट को परसेंट में एस लगा के नहीं लिखते, ऐसे नहीं लिख सकते, क्योंकि हिंदी में परसेंट को प्रतिशत बोलते हैं और प्रतिशतों होता नहीं सर, प्रतिशत होता है, परसेंटेजेस हो सकता है लेकिन प्रतिशतता जिसको कहते हैं, लेकिन परसेंट में एस नहीं लगेगा। अब जैसे देखिए क्या लिखा, टेन परसेंट ना, टेन तो प्लूरल है लेकिन परसेंट में एस नहीं लगा, लगा क्या? नहीं लगा, ना लगाएंगे। यहां पर भी नाइन्टी है लेकिन परसेंट में एस नहीं लगाएंगे, कभी नहीं लगाएंगे। ये पहली बात। दूसरी बात, परसेंट से जोड़ क्या रहे हैं, ये देखिए लिखा जा रहा है कि रिस्पोंडेंट्स उन लोगों को बोलते हैं जो किसी सर्वे में हिस्सा लेते हैं, मतलब ये पीपल हैं एक तरीके से, प्लूरल है। तो कहा जा रहा है लगभग sixty percent of the respondents, मतलब सर्वे में जिन हजार लोगों ने हिस्सा लिया था, मान लेते हैं हजार लोगों ने हिस्सा लिया था, उसमें से छह सौ के आसपास, यानी कि जो साठ प्रतिशत रिस्पोंडेंट्स हैं वो इस फेवर में हैं कि नई एजुकेशन पॉलिसी को अडॉप्ट किया जाए। ध्यान से सुनिएगा सर, बहुत ध्यान से। चूंकि रिस्पोंडेंट्स प्लूरल है तो आगे की वर्ब प्लूरल होगी। और ये देखिए, जबकि, और ये देखिए ninety percent of the total earth's water is are in oceans and not fit for drinking. धरती का जो सत्तानबे परसेंट, सॉरी शायद नाइन्टी परसेंट, हाँ, जो नाइन्टी परसेंट वाटर, नब्बे प्रतिशत जो पानी है, अगर ये फैक्ट के आधार पे गलत हो तो मुझे माफ करिएगा, बाकी सेंटेंस समझिए। पृथ्वी पर जो टोटल पानी है उसका जो नब्बे प्रतिशत हिस्सा है वो समुद्रों में है, सागरों में है और वो पीने लायक नहीं है। ध्यान से सुनिएगा सर, इस बार जो वाटर है वो सिंगुलर है इसलिए इज लगेगा, यानी कि परसेंट के पहले वन टू थ्री फोर क्या लिखा उससे कोई मतलब नहीं है। वन परसेंट बोलिए, टू परसेंट बोलिए, मतलब आप यूं बोले खाली ओनली, ध्यान से देखिए, only one percent of the respondents, one percent of the respondents, फिर भी आर ही लगाओगे सर, यानी कि रिस्पोंडेंट्स को वर्ब मिल रही। तो पहली बात परसेंट के केस में परसेंट प्लूरल नहीं होगा। दूसरा परसेंट किसका निकाला जा रहा है, प्लूरल Noun से है या अनकाउंटेबल Noun से है, उसके हिसाब से वर्ब निकलेगी, right. Population, sixty percent of population lives in villages, population uncountable noun है ना, तो लिव्स करिएगा। और sixty percent of people live in villages, people plural है इसलिए। ये सेंटेंस मुझे अच्छा लगा तो मैंने इसको रख लिया, बस ऐसे ही परसेंट का है। अ, ये एक थॉट टाइप से है, life is just ten percent what you make it and ninety percent how you take it. जिंदगी का सिर्फ दस प्रतिशत हिस्सा ही ऐसा है जिसे आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, अपने हिसाब से मोड़ सकते हैं, मोल्ड कर सकते हैं। बाकी नब्बे प्रतिशत हिस्सा वही है जो बना बनाया है और आपको उसे उस हिसाब से हैंडल करना होता है। मतलब लाइफ में चीज़ों को शेप नहीं करना बल्कि उनको हैंडल करना है। लाइफ आपके हिसाब से नहीं चलती बल्कि आप लाइफ के हिसाब से चलते हैं और कितना बेहतर आप लाइफ को हैंडल कर सकते हैं उसके हिसाब से है लाइफ आपकी। I hope सब कुछ क्लियर हो गया होगा आपको। Thank you.